Hello everyone, welcome back to my channel Shalini's handmade. जैसा कि आज के थंबनेल में आपने देख ही लिया है, आज हम जो होली में बचा हुआ वेस्ट होता है, colour होते हैं, हमारी pichkari होती है या कुछ कोल्ड ड्रिंक की बोतल होती है, उनका रीयूज करके हम आज home decor बनाएंगे। सबसे पहले हम कोल्ड ड्रिंक की बोतल लेंगे। कोल्ड ड्रिंक की बोतल से हम प्लांटर बनाएंगे। इस पर आप देखिए, इस तरह से हम सर्कल करेंगे और मार्कर की हेल्प से हम इस पर कुछ पॉइंट्स बना देंगे। ये पॉइंट्स बनाने के बाद में हम इसे कटर की हेल्प से कट कर लेंगे। कटर से ये बहुत ईजिली कट हो जाता है। जो हमारा पेपर कटर होता है उससे ये कट हो जाएगी। और इसे कट करने के बाद में हम फिर इसे इस पर जो पॉइंट्स बनाएंगे उन्हें हम सीजर की हेल्प से कट कर देंगे। और इसके बाद में हम इसे थोड़ा सा शेप देंगे। शेप देने के बाद में इन्हें हम जो आजकल बोतल से, वेस्ट बोतल से फ़ैन प्लांटर बनाते हैं, उस तरह का हम इसे प्लांटर बनाएंगे। वैसे तो ये जो हमारी कोक की बोतल होती है उसमें काफ़ी अच्छे से बन जाता है, पर मैंने इसे इस वाली बोतल पर बनाया है, इसमें भी ईज़िली बन गया है। जब हम इसके फ़ैन बनकर रेडी हो जाएंगे तो इन्हें हम शेप देंगे। शेप देने के लिए मैं इसे सीजर की हेल्प से कट कर रही हूँ और ये कट होने के बाद में हल्का हल्का सा हम इसे फोल्ड कर देंगे। अब जो हमें इसके नीचे की साइड में डिज़ाइन बनाएंगे उसे भी हम सबसे पहले मार्कर से मार्क करेंगे और मार्कर से मार्क करने के बाद में इसे कट कर लेंगे। ये मार्क करने के बाद में इसे हम सीजर की हेल्प से ही कट करेंगे। सीजर से ये बड़ी ईजिली कट हो जाता है। देखिए इस तरह से हम इसे कट करना है, थोड़ा सा सीजर को घुमा घुमा कर, और ये बहुत ईजिली हमारा कट हो जाएगा। उसके बाद में हम इसे हल्का सा फोल्ड करेंगे और किसी भी पॉइंटेड चीज़ के हेल्प से इसमें होल कर देंगे, जिससे इसमें एक बैलेंस बना रहे। अब मैं इस पर रेड colour करूँगी, आप अपने अकॉर्डिंग कोई भी colour कर सकते हो। मैंने ये दो तरह की बोतल बनाई है, एक रेड और एक येलो, दोनों पर ही हम colour कर देंगे। और फिर उसके बाद में इस पर थोड़ा मुझे ये ब्लैंक ब्लैंक सी लगी तो मैं हल्का सा ब्लैक colour की हेल्प से इसके जो कॉर्नर है उसे का डिज़ाइन पर ब्लैक colour से आउटलाइन कर रही हूँ। और वो आउटलाइन करने के बाद में इस पर जो थोड़ा सा ये ब्लैंक था इसे पोल्का डॉट्स के डिज़ाइन बना रही हूँ। देखिए इसका फाइनल आउटलुक निकल कर कितना अच्छा आया है। आप इस पर colour स्प्रे colour का भी यूज कर सकते हो। मैंने सिंपल एक्रेलिक colour का यूज़ किया है, पर ये बनने के बाद में काफ़ी अच्छे लगे। हम अपने सेकंड diy का करेंगे। इसके लिए मैंने ये मेरे पास में एक pichkari है, होली पर वेस्ट हो गई थी, ख़राब हो गई थी, तो उसे मैं एक जो ये हमारे प्लांट स्टिक होती है वो बनाऊंगी। मेरे पास में एक ये स्टिक है, मैंने इसमें नीचे की साइड में होल कर दिया था और इस स्टिक को फैब्रिक बॉन्ड की हेल्प से पेस्ट कर दिया। उसके बाद में इस पर हम ब्लैक colour करेंगे। ब्लैक colour करने के बाद में जब ब्लैक colour हल्का सा ड्राई हो जाएगा तो ड्राई ब्रश टेक्निक की हेल्प से रेड और येलो colour से इसमें हल्का हल्का सा ड्राई ब्रश से colour करेंगे, जिससे ये कलर होने के बाद में काफ़ी सुंदर लगेगा। देखिए इसका आउटलुक निकल कर कितना अच्छा आया है। इसी तरह से हम इसे इस तरह से कलर करेंगे। आप चाहें तो स्पंज की हेल्प से कर सकते हो। ये बनने के बाद में कितना सुंदर लगा। ज़ीरो वेस्टेज और इंस्टेंट बनने वाला हमारा diy है। अब हम अपना थर्ड diy करेंगे। उसके लिए मैंने यहाँ पर जो हमारे होली के कलर होते हैं उनका यूज़ किया है। उन्हें सिंपल सा मैं जार में फिल करूँगी और जार में फिल करने के बाद ही इसे एज अ कैंडल स्टैंड में यूज़ करूँगी। यहाँ पर सारे कलर इस तरह से हमने फिल कर दिए हैं और थोड़ा सा हम इसे स्पून की हेल्प से नीचे की ओर प्रेस करेंगे। अब इसमें मैं ऊपर की साइड बहुत हल्की सी सूजी डाल दूँगी, जिससे ये जो कलर है हमारे बाहर की तरफ ना आए और जो जार के ऊपर वाला पार्ट है उसे मैं रिबन बाँध दूँगी और रिबन बांधने के बाद में ये काफ़ी सुंदर लगेगा। इस तरह से हमें इसमें रिबन बांधना है। देखिए कितना सुंदर आउटलुक निकल कर आया। आपको आज के diy कैसे लगे, होली स्पेशल diy कैसे लगे, मुझे कमेंट सेक्शन में बताना ना भूलिएगा। और अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो प्लीज़ लाइक शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। प्लीज़ प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। तो चलिए मिलते हैं किसी नई वीडियो में किसी नए क्राफ्ट के साथ। Bye bye everyone.